स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बाफ फिल से हमारे चैनल नेचर केर प्लस में दोस्तों आज किस वीडियो के अंदर मां आपको बताता है वाला हूँ कैसे आप टामाटर की मदद से जया हमारे घरों के अंदर, किचन के अंदर जो मौझूर टमाटर होता है उसकी मधद से आप कैसे अपने चेहरे से अशुद्यों को निकाल सकते है? कालेपन को निकाल सकते है? महэл को निकाल सकते है? वो भी बहुत ही सिंपल स्टेप से जियां दोस्तो आज की इस वीडियो को अंदर मैं आपको एक ऐसा करिश्माई नुस्खा बता रहा हूँ जो कि टामाटर के मदस से बनेगा जिसका इस्तमाल अगर आप करेंगे तो इससे आपको बहुत जबरदस गलो देखने को मिलेगा बहुती जबरदस फायदा देखने को जिससे की हमारी स्किन जो थी वो गलो होती है तो दोस्तो इसको हमें सबसे पहले इसका पेश्ट बना लेना है दोस्तो टमाटर को आपको मिकसर के अंदर आपका पीस कर इसका पेश्ट बना लेना है और उसके बाद आपको इसे चान लेना है चानने के बाद दोस्तो हमें इ इसका सारा रस हमें निकालना है दोस्तो हमने इसका सारा रस अब निकाल लिया है दोस्तो अगली चीज अब इसके अंदर हम एड़ करेंगे दोस्तो वो है दूद दूद जोस्तो ये गाय का दूद है गाय का ताजा शुद्ध दूद है अगर आपको गाए का दूद ना मिले तो आप जो फुल क्रीम दूद होता है उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं दोस्तों हमारी स्किन के लिए बहुती ज़्यादा जबरदस्त होता है दोस्तों इसका बहुती शांदार कलर आपको देखने को मिल रहा है लाइट पिंग कलर हो चुका है और यह दिखने में काफी ज़्यादा अमेजिंग दिख रहा है अब दोस्तों इसके अंदर हम डालेंगे बादाम की क्रीम दोस्तों बादाम की जो क्रीम में या आपको मार्केट के अंदर जनल स्टोर में आसानी से मिल जाएगी या फिर आप इससे ओनलाइन भी खरी सकते हैं इस क्रीम के अंदर दोस्तों बादाम की खासे होती है बादाम के गुण इस क्रीम में पाये जाते है जो कि हमारे स्किन के लिए हमारे चेहरे के लिए कि हमारे glowing skin के लिए बहुत ज़्यदा important होती है दोस्तों अब इन सभी चीजों को आपको अच्छी तरिके से मिला लेना है अच्छी तरिके से दोस्तों हमें क्योंकि वो कटोरी हमारे लिए छोटी पड़ रही तो हमें इससे एक बड़ी कटोरी में shift कर लिया है अब इन सभी को हमें अच्छी तरिके से मिला लेना है ताकि यह जो भी दाने दिखाई दे रहे हैं यह सारे दाने निगल जाए आपको करीब 4-5 मिनिटा कि से मिलाना है तो दोस्तों हमें इससे अच्छी तरिके से मिला लिया है अब यह लगाने के लिए बिलकुल तयार है दोस्तों यह cleansing milk ह कि आपको इसका प्रियोग रात को सोने से पहले अपने चेहरे के उपर करना है रात को सोने से पहले आपको आदे गंटे पहले अपने चेहरे के उपर इसे cotton की मदश से या सूती कपड़ी की मदश से अपने चेहर पर लगा लेना है उसके बाद आदे गंटे बाद आपको अ